Hello students of seventh standard, आज हम अ, मराठी का धड़ा सेकंड, धड़ा दूसरा, शामचे बंधू प्रेम, जो साने गुरुजी इन्होंने लिखा है, उसके question आंसर्स देखेंगे। लास्ट वीडियो में हमने इसका एक्सप्लेनेशन देखा है, अभी हम इसके question आंसर्स देखेंगे। इसके पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि यदि आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है तो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर कोई कमेंट्स है तो कमेंट्स बॉक्स में डालिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे बच्चों को इसका फ़ायदा मिल सके। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट question है, खालील प्रश्नांची एक दोन वाक्यात उत्तरे लिहा। अभी एक दो वाक्य में हमें उत्तर लिखना है। उसमें फर्स्ट question है, नवीन पाऊस सुरू होण्याचा मातीवर काय परिणाम होतो? जब नया नया पानी जो बारिश शुरू होती है तो उससे मिट्टी पर क्या परिणाम होता है? तो उसका उत्तर लिखेंगे, नवीन पाऊस जेव्हा सुरू होतो तेव्हा मातीचा एक रम्य सुंदर वास सुटत असतो। जब नया नया पानी गिरता है तो मिट्टी में से क्या आती है? बहुत अच्छी खुशबू आती है। ठीक है। सेकंड question है, श्यामने कोणता निश्चय केला होता? श्यामने क्या निश्चय किया था? उत्तर लिखेंगे, आपल्या लहान भावाला नवीन कोट किंवा सदरा शिवून न्यायचा निश्चय श्यामने केला होता। तो श्याम ने क्या निश्चय किया था कि आपल्या लहान भावाला, अपने छोटे भाई के लिए नवीन कोट किंवा सदरा शिवून न्यायचा, नया कोट या फिर नया शर्ट उसके लिए मैं सिलकर लेकर जाऊंगा, ऐसा निश्चय श्याम ने किया था। ठीक है। नेक्स्ट question है, लहान भावाला आईने कसे समजावले? छोटे भाई को माँ ने कैसे समझाया? उसका उत्तर लिखेंगे, लहान भावाला आईने समजावले आणि म्हणाली। अब छोटे भाई को माँ ने समझाते हुए कहा, क्या कहा? तुझे अण्णा दादा मोठे होतील, रोजगारी होतील, मग तुला सहा महिन्यांनी नवीन सदरा शिवतील, आता नको हट्ट धरू। क्या वह कहा उन्होंने कि तेरे जो अन्ना दादा है, मतलब तेरे बड़े भाई जो हैं, जब बड़े हो जाएंगे और रोजगारी होतील मतलब जब उनको काम धंधा मिल जाएगा, फिर वह छः महीने बाद तुझे नया शर्ट सिलकर लेकर आएंगे, अभी तू जिद मत कर। इस तरह से उन्होंने अपने वो श्याम के छोटे भाई को समझाया। नेक्स्ट question, श्यामचे वडील वरचेवर दापोलीला कशासाठी जात? श्याम के पिताजी दापोली में क्यों जाते थे? तो आंसर लिखेंगे, श्यामचे वडील वरचेवर दापोलीला कोर्ट कचेरीच्या कामासाठी जात। श्याम के जो पिताजी थे वो दापोली में कोर्ट कचेरी के काम के लिए जाते थे। ठीक है। नेक्स्ट question, श्यामला चालण्याचे श्रम का वाटत नव्हते? जब श्याम अपने घर जा रहा था ना, तब वो बहुत जल्दी जल्दी जा रहा था, तब वो थक क्यों नहीं रहा था, उसे थकावट क्यों महसूस नहीं हो रही थी? तो उसका उत्तर लिखेंगे, आपण लहान आपण लहान भावासाठी नवीन कोट शिवून नेत आहोत, या गोष्टीचा आईला किती आनंद होईल। या सुखस्वप्नात दंग झालेल्या श्यामला चालण्याचे श्रम वाटत नव्हते। देखो, उसने अपने छोटे भाई के लिए नया कोट सिल सिलवा लिया था और मैंने ये ऐसा कोट सिलवा लिया है, जब यह बात माँ सुनेगी तो उन्हें कितनी कितनी खुशी होगी। यह सो, सोच सोच कर उसे बहुत खुशी हो रही थी और इसी वजह से जब वो चलता जा रहा था तो उसे बिल्कुल भी थकावट महसूस नहीं हो रही थी। ठीक है, नेक्स्ट question है, <clears throat> खालील आकृत्या पूर्ण करा। यहाँ पर हमें एक आकृति के रूप में ये क्वेश्चन दिया है। देखो, श्यामला थंडीच्या दिवसात न मिळणाऱ्या गोष्टी। तो हमें तीन बातें लिखना है कि जो शाम को ठंड के दिनों में क्या चीज़ नहीं मिलती थी। तो हम तीन बातें लिखेंगे। तो उसमें पहला है मफलर, दूसरा जैकेट और तीसरा है गरम कोट। ये चीज़ें उन्हें ठंड के दिन दिनों में नहीं मिलती थी। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है क्वेश्चन, श्यामने आणलेल्या नवीन कोट बघून त्याचा आईवडिलांच्या मनात निर्माण झालेले प्रश्न। श्याम ने नया कोट सिलकर लेकर आए थे तो उसके माँ पिताजी को आ, क्या प्रश्न आ रहे थे, मन में क्या प्रश्न उठ रहे थे कि श्याम ने कहाँ से पैसे लाए होंगे, है ना। तो इस बारे में कौन कौन से प्रश्न उठ रहे थे। तो तीन प्रकार, तीन तरह से हमें क्वेश्चंस लिखने हैं कि उनके मन में किस किस प्रकार के प्रश्न उठ रहे थे। तो देखिए उत्तर में पहला पहला हा कोणाचा कोट, ये कोट किसका है, मोरू जोशांकडे का रे द्यायचा आहे। मतलब जो उनके उधर वहाँ पे कोई जोशी करके रहते होंगे, क्या उनके घर तो नहीं देना है। नेक्स्ट है, पैसे रे कुठले, कोणाचे कर्ज काढलेस, का फीचे दवडलेस। मतलब ये पैसे कहाँ से आए, किसी से कर्ज तो नहीं लिया, या फिर किस फ़ी के पैसे तो नहीं तूने उसमें यूज़ किए शर्ट बनवाने में या कोट बनवाने में। थर्ड है, कोणाच्या पैशांना हात तर नाही ना लावलास, किसी के पैसे को हाथ तो नहीं लगाया। ये इस तरह के प्रश्न उसके माँ और पिताजी के मन में उठ रहे थे जो उन्होंने शाम से पूछे थे। ठीक है, नेक्स्ट question है, का ते लिहा।
देखिए, श्यामचे डोळे अश्रूंनी न्हाले होते। तो श्याम की आंखों में आंसू आ रहे थे। क्यों आ रहे थे? तो उत्तर लिखेंगे, लहान भावासाठी कोट तयार झाला होता। जवळच्या पैशात सारा खर्च भागला होता। आनंदाच्या भावनेने श्यामचे डोळे अश्रूंनी न्हाले होते। अब देखिए, उसका स्वप्न था, उसने निश्चय किया था कि मैं अपने छोटे भाई के लिए कोट तैयार करूँगा। अब वो कोट तैयार हो गया था, उसके पास जो पैसे थे उसी में ही वो कोट बन कोट बन चुका था। और इसी खुशी में और इसी खुशी की भावना से श्याम की आंखों में आंसू आ गए। नेक्स्ट question, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा जो हो गया कट हो गया है, लेकिन मैं एक्सप्लेन करूँगी तब आप आराम से उसे लिख सकते हैं। देखिए, श्याम ज्यांच्या घरी राहायचा त्यांनी त्याला जाऊ नको असे का म्हटले, है ना, असे म्हटले, ऐसे बोला था कि श्याम जिनके घर रहता था ना, उन्होंने उसे जाने के लिए मना किया था। तो क्यों मना किया था, उसका उत्तर हम लिखेंगे। पावसामुळे नदी नाल्यांना पूर आले असेल, मतलब पानी के वजह से, बारिश की वजह से जो नदी नाले थे उसमें बाढ़ आ चुकी होगी। दोघी पर्ह्यांना उतार नसेल म्हणून पावसा पाण्याचा जाऊ नकोस असे ते म्हणाले। अब दोघी पर्ह्यांना उतार नसेल मतलब जो वहाँ पे दो नाले बहते थे ना, तो उसका पानी पानी में मतलब उतर नहीं सकते, उतर नहीं सकते इन द सेंस कि वो पानी कम नहीं होगा, बहुत ज़्यादा उसमें पानी होगा, इसलिए बारिश में तुम मत जाओ, इस तरह से वो जिसके घर रहता था उन लोगों ने उसे मना किया था। आगे देखो, पिसईचा पर्ह्या दुथडी भरून वाहत होता। पिसईचा परा पर्ह्या मतलब जो नाला था ना पिसई नावा नाम का, वह बहुत मतलब दुगुना गति से बहकर जा रहा था। तो क्यों? तो जोर, उसका उत्तर लिखेंगे, जोरदार पावसामुळे ह्या पर्याचा पाण्याला फार ओढ असल्यामुळे तो दुथडी भरून वाहत होता। मतलब बहुत ज़ोरदार बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से इस जो नाला, इस नाले का जो पानी था ना, वो एकदम जिस तरह से समुद्र की लहरें आती है ना, उस तरह से ज़ोर ज़ोर से उसका पानी ज़ोर मार रहा था, जिसकी वजह से वह ऊपर तक बह रहा था। ठीक है, नेक्स्ट question, श्यामने सांगितलेली हकीकत ऐकून आईला गहिवर आला। श्याम ने जब अपनी माँ को सारी बातें बताई तो उसकी उन उसकी जो माँ का मन जो था वो बहुत भर आया। तो उसका उत्तर हम लिखेंगे, आपल्या लहान भावावर असणारे श्यामचे प्रेम आणि त्याची धावपळ बघून आणि कोटसाठी केलेली धडपड ही सर्व हकीकत ऐकून आईला गहिवर आला।
देखो, अपने छोटे भाई के लिए उसके मन में, शाम के मान, मन में जो प्यार था और अपने भाई के लिए कोट सिलवाने के लिए उसने जो धड़पड़ की थी, यानी भाग दौड़ की थी, है ना, और उस भाग दौड़ के लिए उसने जो भी कुछ जमा करा हुआ, जमा पूंजी तक अपनी खर्च कर दी थी, है ना। जब ये सब बातें श्याम ने अपनी माँ को बताई तो यह सुनकर उसकी माँ का मन भर आया। ठीक है, अब नेक्स्ट है, थोड़ा ग्रामर का भाग है, देखेंगे खेळूया शब्दांशी। यहाँ पर खाली दिलेल्या शब्दांच्या विरुद्ध अर्थाचे शब्द चौकटीतून शोधून लिहा। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, देखो, तो इनकी मैच करना है इन्हें विरुद्ध शब्दों से, अपोजिट वर्ड्स से हमें अपोजिट वर्ड्स बनाने हैं, मतलब मैच करने हैं। देखिए शब्द दिए हैं, पहले इसमें हमें थंड, सापडणे, सुगंध, थोरला, जुना, लक्ष्य, स्मृति। और सेकंड इसमें हमको पार्ट में दिया है दुर्गंध, विस्मृति, नवीन, गरम, दुर्लक्ष, धाकटा, हरवणे। तो ऊपर वाले और ये जो नीचे वाले, इनकी उनको हमें मैच करना है, अपोजिट वर्ड्स मैच करने हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ देखिए मैंने दिया है आपको, थंड का आएगा अपोजिट गरम, सापडणे, हरवणे, सुगंध, दुर्गंध, थोरला, धाकटा, जुना, नवीन, लक्ष्य, दुर्लक्ष, स्मृति, विस्मृति। इसमें न समझने वाले केवल यही शब्द हैं। देखिए थोरला मतलब बड़ा और धाकटा मतलब छोटा, और स्मृति और विस्मृति मतलब स्मृति मतलब याद रहना, विस्मृति मतलब थोड़ा भूल जाना, ठीक है। आगे हम देखेंगे गटात न बसणारा शब्द ओळखा, तो शब्द गटात का बसत नाही ते सांगा। देखिए अभी हमें यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं। पहला समीरा, विनीता, त्यांनी, निखिल। अभी देखिए इसमें समीरा, विनीता और निखिल हमें स्पष्ट रूप से नाम दिख रहे हैं, है ना। तो ये नाम के अंतर्गत आएंगे। मराठी में जो संज्ञा होती है उसे नाम कहते हैं, है ना। तो और त्यांनी जो है वह सर्वनाम आता है। तो हम इसका उत्तर इस तरह से लिखेंगे कि उत्तर में आएगा त्यांनी, ये शब्द इस गट में नहीं बैठता है, है ना, इस ग्रुप में नहीं बैठता है। उसका कारण हमें लिखना है कि कारण समीरा, विनीता, निखिल ही नामे आहे, ये सब संज्ञा है आणि त्यांनी हा सर्वनाम है और त्यांनी क्या है, सर्वनाम है, ठीक है। सेकंड question है मी, सातपुते, त्याने, तिला। अभी यहाँ देखो स्पष्ट हमें दिखाई दे रहा है मी, त्याने और तिला क्या है, सर्वनाम है, और सातपुते क्या है, उसे हम मराठी में नाम कहते हैं, यानी संज्ञा है वो। संज्ञा को हम क्या कहते हैं मराठी में, नाम। तो हम कारण लिखते टाइम लिखेंगे कि उत्तर में सातपुते, क्यों, क्योंकि सातपुते हा नाम आहे आणि बाकी मतलब मी, त्याने, तिला जो है वह सगळी सर्वनाम है, ये सर्वनाम है, ठीक है।
नेक्स्ट question है, हिमालय सुंदर प्रसन्न भव्य। अभी इसमें हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है, देखो हिमालय जो है नाम है, लेकिन सुंदर प्रसन्न भव्य जो है वो विशेषण दिखाते हैं हमें, है ना। तो हम उत्तर में लिखेंगे हिमालय, क्योंकि यह हा नाम आहे, म्हणून हा या याचा हा प्रश्नाचा उत्तर आहे। आणि बाकीचे शब्द काय आहे? विशेषण आहे। बाकी के शब्द विशेषण है, जैसे सुंदर प्रसन्न और भव्य क्या है? विशेषण है। नेक्स्ट question है, लिहिणे आम्ही गाणे वाचणे। तो अभी इसमें हमें पता है क्या है कि लिहिणे गाणे वाचणे ये हमें काम दिखाते हैं ना, कि कुछ कार्य हैं, और आम्ही जो है वो हमें क्या दिखाता है? सर्वनाम दिखाता है। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए, आम्ही जो है वो हमें सर्वनाम दिखाता है, लिहिणे गाणे वाचणे ये हमें क्रिया या क्रियापद दिखाते हैं। ठीक है, तो आम्ही हा सर्वनाम आहे, लिहिणे गाणे वाचणे हे क्रियापद आहे। ठीक है।